हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अभिषेक सिन्हा और आप देख रहे हैं रिव्यू Revealed का एक बहुत ही बेहतरीन एपिसोड, जहां मैं बताऊंगा आपको कि आप अपने iPhone के आई स्टोरेज को कैसे मैनेज करते हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को शुरू कर रहा हूं। सबसे पहले आपको जाना है स्टोरेज में। वहाँ मैं आपको दिखा दूँ कि ये iPhone 11 ही है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ से बैक हो जाना है और आपको चले जाना है जनरल में। जनरल में आप इसके सेटिंग्स में आप जाके सॉफ्टवेयर का वर्जन देख सकते हैं कि इसमें कोई अपडेट आया है कि नहीं आया है। नहीं आया है तो बैक हो जाते हैं। अब उसके बाद जाएंगे iPhone storage में। जैसे कि मैंने यहाँ खोल दिया है। अब यहाँ देख रहे हैं आप मेरे भी फ़ोन का स्टोरेज कितना बता रहा है। आप देख सकते हैं कि लगभग ऑलमोस्ट आधी से थोड़ा ज़्यादा भरी हुई है। अब यहाँ पे हम उसको वन बाय वन सब चीज़ों को सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं आई क्लाउड फ़ोटोज़ के लिए ये कुछ ज़्यादा ही स्टोरेज लिए हुए है, तो यहाँ आप इसे भी इनेबल कर सकते हैं, जिससे कि आपकी सारी फ़ोटोज़ आई क्लाउड पे सेव हो जाएंगी। दूसरा आप देख रहे हैं रिव्यू पर्सनल वीडियोज़। आप यदि चाहें तो यहीं से सारे वीडियोज़ जो आपके काम की नहीं है उसे आप वन बाय वन डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने बहुत सारी रिकॉर्डिंग की वीडियोज़ हैं जिससे मैं डिलीट कर सकता हूँ। मैं अभी आपको डिलीट करके भी दिखाऊंगा। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हैं वो मैंने वीडियो को डिलीट कर दिया है। इसी तरह आप अपने सारे वीडियोज़ को वन बाय वन रिव्यू करके डिलीट कर सकते हैं। तो अब मैं फिर से बैक आ गया और यहाँ देख रहे हैं आप फ़ोटोज़ में लगभग नौ जी बी की स्टोरेज दिखा रही है। मैं इसे भी वन बाय वन कर सकता हूँ। आप यहाँ से आई क्लाउड फ़ोटोज़ को इनेबल कर सकते हैं, जहाँ से कि आप अपने सारे वीडियोज़ को आई क्लाउड पे डाल सकते हैं और जिससे कि आपके फ़ोन की स्टोरेज कम हो जाएगी। उसके बाद आप देख रहे हैं टेलीग्राम है, इसे भी आप देख रहे हैं ये ढाई जी बी का ऐप लिए हुए है। मैं इसे डिलीट कर दूंगा तो मेरी इतनी स्पेस फ़ोन में आ जाएगी। जैसे व्हाट्सअप देख रहे हैं आप दो जी बी से ज़्यादा की स्टोरेज उसने रखी हुई है, तो मैं इसे भी यहाँ से वन बाय वन सेलेक्ट करके हटा सकता हूँ या फिर व्हाट्सअप में जाके भी कर सकता हूँ। गूगल फोटोज़ देख रहे हैं आप ढाई जी बी की है, तो आपको वन बाय वन इसी तरह से हर एक एप्लीकेशन को यूज करना है और देखना है कि कौन कितने ज़्यादा खा रहा है। अब यहाँ एक ऑप्शन है ऑन my phone, यहाँ पे आप जा करके फिर से आगे जाएंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे फ़ोन के स्टोरेज को खा रही हैं। फिर अब हमने एक एक करके सबको चेक करना है कि कौन ज़्यादा हमारा यूज कर रहा है और किसकी नीड है किसकी नीड नहीं है। तो यहाँ से हम ये चीज़ को फाइनलाइज कर सकते हैं और उससे ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आ रही होगी। यदि आपको समझ में नहीं आ रही तो आप मुझे कमेंट करके ये बता सकते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम आपको हो रहा है, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। इसी तरह आपको सारे ऐप्स को वन बाय वन रिव्यू कर लेना है, जिससे कि आपकी फ़ोन की स्टोरेज वो एक्सपेंड हो जाए, या कहने का मतलब है कि वो खाली हो जाए, जिससे कि आप अपना फ़ोन का स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। तो ये थी वो वीडियो जो मैंने आपको सही से समझाया कि आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को कैसे मैनेज कर सकते हैं। कुछ स्टोरेज ऐसे भी हैं जो आपको छेड़खानी नहीं करनी, जैसे आप ये देख पा रहे होंगे इस तरह की फाइल्स को आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये सिस्टम स्टोरेज फाइल है, इसे आप हाथ भी नहीं लगा सकते, ना ही इसमें कुछ आप चेंजेस कर सकते हैं। तो फिर भी आप इसका इस्तेमाल करके अपने फ़ोन के स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं बिना कोई हेजिटेशन के और ना ही कोई यूट्यूब वीडियोज़ को देखे हुए, जो कि आप जानते हैं कि यूट्यूब पे आजकल सब मेरी तरह अच्छे वीडियोज़ नहीं बनाते।
तो फेक वीडियो से बचें और इस चीज़ को गौर करें। तो ध्यान रहे, आप अपने इस हिसाब से अपने iPhone के स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट नए वीडियो में इसी तरह की इंटरेस्टिंग iPhone टिप्स के साथ। तो देखते रहिए रिव्यू Revealed.
यदि अभी तक आपने हमारे सब्सक्राइब के बटन को नहीं दबाया तो इसे भी दबा लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी आने वाली सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंचती रहे।